हेलो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश में यहाँ पे आबकारी आरक्षक की वैकेंसी निकाली गई है और आप सभी के मन में सवाल आता होगा कि आखिरकार यहाँ पे आबकारी आरक्षक का ऐसा क्या काम रहता है जो इतनी भर्ती के लिए दोस्तों लोगों में उत्साह रहता है। तो अगर आप दोस्तों इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं, आप जानना चाहते हैं कि आपके आरक्षक का काम क्या रहता है, तो बिल्कुल ध्यान से सुनिए। आबकारी आरक्षक का काम है अवैध रूप से जो शराब का कारोबार करता है, देसी हो विदेशी हो या किसी प्रकार के नशीली द्रव्य का आयात निर्यात करता है चुपचाप से गलत तरीके से, तो उस पर आबकारी आरक्षक और उनकी टीम कार्रवाई करती है, उनका माल जब्त करती है और उन पर केस बनता है। तो ये काम आबकारी आरक्षक का रहता है, इसमें पुलिस विभाग का कोई भी हस्तक्षेप नहीं किया जाता, वो लोग नहीं आते इन जगह पे छापा मारने। अब मान लीजिए दोस्तों आपको रात के समय सूचना मिलती है कि एक जगह पे अंग्रेजी शराब यहाँ पे बेची जा रही है या बनाई जा रही है कच्ची शराब, तो वहाँ पे आप अगर आप जाते हैं तो दोस्तों ये जो काम करने वाले रहते हैं ये भी काफ़ी खतरनाक रहते हैं। तो कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि आप पकड़ने जाए वहाँ पे और उल्टा ही दोस्तों वो लोग आपको ही जाके पीट दे। कि होता है दोस्तों, यहाँ पे मध्य प्रदेश है, ये काफ़ी अजब राज्य है, तो यहाँ पे रिस्क भी रहता है। इसलिए अगर आप लड़की है और आप अपने घर में बोलेंगी कि मैं आबकारी आरक्षक फॉर्म भरने जा रही हूँ, तो आपके घर वाले देखना आपको ज़रूर मना करेंगे कि उनको पता है कि का, काम कैसा है, किस प्रकार का है और लड़कियों को कितनी दिक्कत आ सकती है अगर वो इस भाग में आती है और कैसे कैसे लोगों से यहाँ पे आपको रोज़ मिलना रहता है। तो इसलिए अगर आप तैयार हो पूरी तरीके से, आपका माइंड सेट है, तो ही आपको इस भर्ती में आना चाहिए, नहीं तो आपको दोस्तों आगे चल के काफ़ी दिक्कत हो सकती है। ये उन लोगों के लिए है जो काफ़ी मजबूत है, जिन्हें ये काम अच्छा लगता है, जो यहाँ पे जो शराबी लोग रहते हैं उनसे यहाँ पे मिल सकते हैं, उनकी वाट लगा सकते हैं, वही लोगों को इस भर्ती के तहत आना चाहिए। अब हम बा, बात करते हैं दोस्तों आखिरकार आप आबकारी आरक्षक बनने के लिए आपकी यहाँ पे क्या यहाँ पे आपकी हाइट रहना चाहिए, क्या आपका सीना रहना चाहिए, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जो आबकारी आरक्षक के लिए जो पुरुष आवेदक आवेदन करना चाहते हैं उनकी जो हाइट रहेंगी सभी के लिए एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर दोस्तों हाइट रहेंगी सभी के लिए। तो ये हाइट आपको सेंटीमीटर में नापनी है, आप चाहे तो आप किसी की टेप ले सकते हैं, उससे नाप के दे सकते हैं। अगर इतनी हाइट है तो ये आपको फॉर्म को फिल करना है। अब बात करें आपके सीने की, आपके चेस्ट की, तो यहाँ पे जो पुरुष रहेंगे उनकी यहाँ पे इक्यासी सेंटीमीटर न्यूनतम रहेगा, फुलाने पे छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर आपकी इससे ज़्यादा भी है सीना बयासी तिरासी चौरासी वो भी चल जाएगा, लेकिन फुलाने पे पाँच सेंटीमीटर बढ़ना चाहिए, नहीं तो आपको दोस्तों छूट नहीं मिलेंगी इसमें। और अगर आपका भी सीना नहीं भी है, कम है और हाइट आपकी इतनी है, तो दोस्तों आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, क्योंकि एक बार अगर आपकी एग्ज़ाम निकल जाए तो सीना अपने आप ही फूल जाता है। मतलब फिर तो आप दोस्तों अच्छी तरह से जिम कर सकते हैं, फिजिकली फिट हो सकते हैं, तो वो बात की प्रोसेसर है। तो अभी अगर आपकी इतनी हाइट है तो फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब बात करें महिलाओं की, तो महिलाओं की जो हाइट रहेंगी दोस्तों यहाँ पे एक सौ बावन सेंटीमीटर पॉइंट चार सेंटीमीटर, मतलब कि पाँच फीट की हाइट रहना चाहिए महिलाओं की।
और बस इतनी हाइट वाले यहाँ पे आवेदन कर सकती है महिलाएँ। उनका सीना का मामला यहाँ पे नहीं रहता, सीना इसमें नहीं नापा जाता है। तो वो लोग सिर्फ यहाँ पे अपनी हाइट के आधार पे फॉर्म को फिल कर सकती है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है महिला उम्मीदवारों के लिए सीने के माप का कोई प्रावधान नहीं है, तो उनको दोस्तों इसकी ज़्यादा सोचने पे यहाँ पे आवश्यकता नहीं है इस बारे में। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपका किसी प्रकार का शारीरिक रूप से विकृत भी नहीं होना चाहिए। आपका यहाँ पे अभ्यर्थी में नौकनी, फ्लैट फुट, आँखों में किसी प्रकार का आपके रोग नहीं होना चाहिए। आपकी जो आँखें हैं बिल्कुल फिट रहना चाहिए। आपको रंगों को भेद करने में सक्षम होना चाहिए। किसी प्रकार का आपका दृष्टि दोष नहीं होना चाहिए। अगर आपको चश्मा लगा हुआ है तो दोस्तों आपको यहाँ पे आवेदन करने का मतलब नहीं आता, क्योंकि अगर आप यहाँ पे एग्ज़ाम निकाल लेते हैं तब भी आपको जब आपका मेडिकल होगा तो वहाँ पे आपको दिक्कत हो सकती है और वहाँ पे आपको बाहर भी कर सकते हैं। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। और जो यहाँ पे लिखा हुआ है जिनकी हाइट इतनी है, सीना उतना ही है, वो लोगों को ही यहाँ पे आवेदन करना चाहिए, नहीं तो बाद में दोस्तों आप लोग निराश नहीं होना आप सभी को। इसलिए यहाँ पे सब कुछ पढ़ने के बाद ही आपको फॉर्म को फिल करना है। अब इसमें एजुकेशन क्या होना चाहिए आप सभी का आवेदन करने के लिए, तो न्यूनतम बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण होना। इसके अलावा आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं लगने वाला। तो जिन लोगों ने बारहवीं पास कर ली है वो लोग आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। और बारहवीं का परसेंटेज यहाँ पे मान्य नहीं रखता, सिर्फ आपका पास होना ज़रूरी है। ऐसा ना सोचे, कई लोग सोचते हैं कि हमारा कम परसेंट बने तो हमको फॉर्म भरना है कि नहीं भरना। तो दोस्तों परसेंटेज का यहाँ पे कोई मतलब नहीं है, सिर्फ बारहवीं पास आप हो गए हैं तो आप बिल्कुल इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब बात करें इस भर्ती में आपकी आयु कितनी रहेंगी न्यूनतम, तो न्यूनतम अठारह वर्ष रहेंगी इसमें आयु आपकी, और अधिकतम तैंतीस वर्ष यहाँ पर रखी गई है। वहीं जो S C S T O B C के रहेंगे उनको पाँच वर्ष की छूट यहाँ पे प्रदान की जाएंगी इस भर्ती के तहत। और अगर आप मध्य प्रदेश के बाहर के राज्य के हैं तो आपको यहाँ पे किसी प्रकार की आयु सीमा में छूट नहीं मिलेंगी, तैंतीस वर्ष के आवेदक ही इसमें आवेदन कर सकेंगे। और आपकी बात करें यहाँ पे सैलरी की कि आपको पैसा कितना मिलेगा महीने का प्रति माह, तो आबकारी आरक्षक को यहाँ पे उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार का पे स्केल रहेगा। और मैं गारंटी बताता हूँ कि आप इससे ज़्यादा कमाएंगे अगर आप यहाँ पे एक बार लग गए। अब वो मैं यहाँ पे कह नहीं सकता कि आप कैसे कमाएंगे, लेकिन आप जब लग जाओगे तो आप खुद ही समझ जाओगे। अब बात करते हैं दोस्तों आपका इसमें सिलेक्शन कैसा रहेगा। तो सिलेक्शन दोस्तों आपका यहाँ पे ऑनलाइन एग्ज़ाम होंगी, जिसे आपको कंप्यूटर पे एक सवाल आएंगे, उसके मतलब चार उत्तर रहेंगे, उसमें से एक पे आपको टिक करना रहेगा। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें सामान्य ज्ञान, तार्किक ज्ञान के यहाँ पे चालीस अंकों का रहेगा। इसके बाद बौद्धिक क्षमता, मानसिक अभिरुचि के यहाँ पे तीस अंकों का रहेगा। इसके बाद विज्ञान एवं सरल गणित के यहाँ पे तीस अंक के प्रश्न आएंगे, तो सौ अंकों का दोस्तों पेपर रहेगा। कोई भी यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली। आप चाहे तो सवाल का जवाब ना आए तो तुक्का भी लगा सकते हैं, कभी-कभी तुक्के वालों का भी सिलेक्शन हो जाता है। अब बात करें इसके दोस्तों कट ऑफ की, तो यहाँ पे जो जनरल वाले रहेंगे उनको न्यूनतम साठ परसेंट यहाँ पे लाना जरूरी रहेगा। वहीं जो अनुसूचित जाति, जनजाति, ओबीसी के हैं उनको यहाँ पे पचास परसेंट न्यूनतम लाना जरूरी रहेगा इसमें क्वालिफाई करने के लिए, और उसके बाद ही उनका दोस्तों मेरिट में नाम आ पाएगा। और अगर उनका नंबर लग जाता है तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ दोस्तों आपको फिर अगली वैकेंसी का इंतज़ार करना होगा।
और अगर आप चाहते हैं कि आपका इसी बार नाम आ जाए तो आपको दोस्तों कड़ी मेहनत करनी होगी। टॉपिक जो है यहाँ पे काफ़ी सिंपल से है, अगर आपने इसमें अच्छी मेहनत कर ली तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पे कहीं भी गणित का ज़्यादा दिया नहीं हुआ है, सरल अंक गणित है, मतलब बहुत सिंपल रहता है, दसवीं तक का ही रहता है, तो आप आसानी से इसे क्वालिफाई कर सकते हैं। और जो जीके है, करंट अफेयर्स है दोस्तों आपसे बन जाएगा, रीजनिंग भी आपसे बन जाएँगी अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करें। अब बात करें यहाँ पे दोस्तों की पोस्ट कितनी कितनी यहाँ पे है कैटेगरी वाइज, तो वो भी हम आपको यहाँ पे बताते हैं। तो पोस्ट यहाँ पे 313 पद पर निकाली गई है नॉर्मल में, और जो बैकलॉग के हैं वो एक सौ उनपचास पद है। तो यहाँ पे दोस्तों जनरल की, S C, S T, O B C की यहाँ पे सीटें निर्धारित की गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं भूतपूर्व सैनिक का भी है, महिलाओं के लिए भी सीटें आरक्षित की गई है सभी कैटेगरियों में। और योग की बात करें तो टोटल 313 पदों पे यहाँ पे भर्तियाँ की जा रही है। तो अब आप यहाँ पे अपनी कैटेगरी देख सकते हैं। मान लीजिए अगर आप महिला हैं और आप देखना चाहती है ओबीसी की है, तो ओबीसी की आप देख सकते हैं यहाँ पे उनतीस सीटें हैं। इसी प्रकार से यहाँ पे एसटी की, एससी की और यहाँ पे अनारक्षित सीटें आप देख सकते हैं। ईडब्ल्यूएस की भी यहाँ पे सीटें हैं, पुरुष भी यहाँ पे दे सकते हैं। और ये जो वाला है दोस्तों यहाँ पे एक्स सर्विसमैन जो सेना में थे उन लोगों के लिए है, तो वो लोग भी इसमें आवेदन कर सकते हैं अगर उनको करना चाहते हैं। इसी के नीचे आपको यहाँ पे जो बैकलॉग की सीटें हैं वो भी देखने को मिल जाती है। बैकलॉग में जनरल वाले नहीं आते, सामान्य श्रेणी के, इसमें S C, S T, O B C ही इसमें रहते हैं, तो वो लोग भी यहाँ पे देख के आवेदन कर सकते हैं। हालांकि फॉर्म के दौरान दोस्तों यह लिखा गया था कि बैकलॉग को शुल्क नहीं लगेगा बैकलॉग की सीटों के लिए, लेकिन जब हम फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो वहाँ पे ऐसा कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। उनको भी सभी को यहाँ पे फॉर्म की फ़ीस लग रही है और एक समान रूप से ही फॉर्म भरा जा रहा है। तो देखते हैं इसमें कुछ अपडेट आता है क्या आएगा तो हम आपको ज़रूर आपको बताएंगे। अब बात आती है दोस्तों यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म को कैसे फिल करना है। तो ऑनलाइन जो फॉर्म रहेगा पीईबी की वेबसाइट से आप आवेदन कर सकते हैं। जनरल वालों को यहाँ पे पाँच सौ साठ रुपये लगता है और जो S C, S T, O B C है उनको तीन सौ दस रुपये का शुल्क इसमें लगता है फॉर्म भरने के लिए। और साथ में आपका मध्य प्रदेश रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन होना भी ज़रूरी है और पीईबी की प्रोफाइल होना भी ज़रूरी है। पीईबी की प्रोफाइल बनाने के लिए आपके पास यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र, दसवीं की मार्कशीट लगती है। साथ ही आपका जो आधार कार्ड है उसमें मोबाइल नंबर लिंक होना आवश्यक है, तभी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इसके बिना आप आवेदन नहीं कर पाएंगे, इसलिए ये सब चीज़ें दोस्तों अपडेट रखिए और आप किसी भी एम पी ऑनलाइन की दुकान में जाके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है वो काफ़ी पास में आ चुकी है, तो आप लोग जल्दी से फॉर्म को फिल कर दीजिए। कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट में पूछ सकते हैं और अगर वीडियो अच्छा तो लाइक कर सकते हैं। लैंग्वेज की बात है मेरी, तो दोस्तों हम एक ग्रामीण क्षेत्र के निवासी है, इसलिए हमको उतने अच्छे से बात करना नहीं आता जितने अच्छे से आप बात करते हैं। हमें अपना छोटा भाई मान के माफ़ भी कर सकते हैं। दोस्तों मिलता हूँ मैं अगले वीडियो में, नमस्कार।